Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो बिहार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड हर एक दिन कोई ना कोई नोटिस आती ही है, ये आप सभी जानते हैं। एग्जाम से लेकर अभी तक जब तक आप सभी को ज्वाइनिंग ना मिल जाए ना, तब तक आपको कोई ना कोई लेटर देखने को मिलेगा, कोई ना कोई ट्वीट। BPSC चेयरमैन जी ने एक नया ट्वीट किया है, नया बदलाव, रिजल्ट में एक नई नोटिस आई है, रिजल्ट तिथि में क्या परिवर्तन हो जाएगा। और आज आप जानते हैं, आज है 9 अक्टूबर, जिसका आप सभी को इंतजार था। B.Ed वर्सेस बीटीसी, आप जानते हैं कि बिहार गवर्नमेंट के द्वारा 322 पेज का जो है पूरा इन्होंने एसएलपी तैयार किया है, एक एक चीज मेंशन की है। तो आज जो है स्पेशल लीव पिटीशन का आपको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फैसला देखने को मिल सकता है। अब सबसे अच्छी चीज़ ये होनी चाहिए कि आज इसका फैसला आ जाए, क्योंकि 322 पेज है, कहीं ऐसा ना हो कि दूसरी तिथि मिल जाए, दूसरी डेट मिल जाए, ठीक है, क्योंकि जितना जल्दी इसका फैसला आएगा उतना ही जल्दी आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें हैं। और आज 9 अक्टूबर का दिन आप जानते ही हैं कि आप सभी इसका बहुत जो है वेट भी कर रहे हैं। और आज जैसे ही जो भी फैसला आएगा, आपको मेरे चैनल से मैं कोशिश करूंगी कि आपको लाइव वीडियो भी जो वहाँ पे चलता है वो दिखा दूँ। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहो, वीडियो को लाइक करके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप में से बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वीडियोज़ के नोटिफिकेशन नहीं आता है, तो बेल आइकन है ना, आप उसको बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आज जैसे जो भी B.Ed वर्सेस बीटीसी का एसएलपी के बारे में इंफॉर्मेशन आए तो आप जानते हैं स्टार्टिंग में पता तो चल ही जाता है, तो मैं आपको बता दूंगी अपने चैनल से, ठीक है। तो चलिए एक एक करके सारी इन्फॉर्मेशन देखते हैं। और एक चीज़ और मैं आपको बोलना चाहूँगी कि आप में से जितने लोगों ने अभी भी अपने डॉक्यूमेंट्स जो है सही तरीके से नहीं भरा है, तो याद रखिएगा जब आप डीवी कराने जाएंगे ना, तो अपने साथ अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जरूर रखिएगा। ये देखिए नोटिस 8 अक्टूबर को रात के समय में आ गया है। और ये क्यों आया है, क्योंकि अभी तो रिजल्ट का समय आ चुका है। आप जानते हैं 16 अक्टूबर की डेट भी फाइनल हुई थी। तो इन्होंने फिर से एक चीज़ लिखा है, अधो हस्ताक्षरी के कार्यालय ज्ञापांक 939, यहाँ देखिए 939 लिखा है, दिनांक 7/10/23 के द्वारा। आप जानते हैं 7 को BPSC के द्वारा माध्यमिक उच्च माध्यमिक अध्यापक नियुक्ति प्रक्रिया के अंतर्गत कार्यालय में रिक्ति संबंधित कार्य हेतु दिनांक 8 को कर्मियों को उपस्थित होकर कार्य निष्पादन हेतु दिए गए आदेश में टकड़ त्रुटिवश दिनांक, ये ना एक शुद्धि पत्र है, त्रुटिवश दिनांक 10 को BPSC पटना द्वारा परिणाम घोषित तिथि करने का निर्धारण किया जाना अंकित हो गया है। वस्तुतः निकट भविष्य में परिणाम आने की संभावना के स्थान पर त्रुटिवश उक्त तिथि का अंकन हो गया है। अतः कार्यालय ज्ञापांक 939 दिनांक 7 में अंकित दिनांक 10 को BPSC का परिणाम घोषित होने के निर्धारित तिथि के स्थान पर अब संभावित तिथि पढ़ा जाए, इसे उक्त हद तक संशोधित समझा जाए। देखिए ये कोई नई बात नहीं है। आप जानते हैं कि जो आपके सामने एक नोटिस आई थी 7 को, मैंने आपको अपने चैनल से बताया था, तो उसमें क्लियरली लिखा था कि 10 को रिजल्ट आ जाएगा, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक का और प्राथमिक का 16 अक्टूबर को, कल भी आपने देखा होगा। अब इन्होंने क्या बोला है कि इन्होंने गल, गलती कर दी थी, तो इसलिए इन्होंने शुद्धि पत्र दिया है कि हमने लिख दिया था 10, बट आप इसको संभावित मानिए, कंफर्म मत मानिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये लगने लगा था कि ये डेट एकदम कंफर्म है, क्योंकि इन्होंने अपने नोटिस में ही लिखा है ना। <clears throat> Sorry, अगर ये ऑफिशियली नोटिस में लिख रहे हैं कि 10 को रिजल्ट आएगा, फिर इनको पता चला होगा कि नहीं इतना जल्दी हम रिजल्ट तो नहीं दे पाएंगे, तो इसलिए नहीं इन्होंने शुद्धि पत्र निकाल दिया कि जो हमने 10 मेंशन कर दिया था ना, अब आप निर्धारित तिथि के स्थान पे संभावित टेंटेटिव डेट मानिए, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। अब आप समझिए, पहले बोलते हैं कि आएगा, फिर बाद में शुद्धि पत्र निकाल के बोलते हैं कि अब आप इसको टेंटेटिव मानिए। खैर मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों को वेट था रिजल्ट का, बट आप जानते हैं शुद्धि पत्र आ चुका है। अब सबसे बड़ा सवाल है कि क्या 16 अक्टूबर को रिजल्ट आएगा, उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं प्राथमिक का, ठीक है। और यहाँ फिर भी ये सारी चीज़ें होने के बावजूद भी शिक्षक जो है नियुक्ति प्रक्रिया में जुटा है विभाग। जितने भी अभ्यर्थी उत्तीर्ण होंगे उनके बायोमेट्रिक प्रणाली से पहचान करा, कराते हुए कराया जाएगा योगदान। तो इसकी तैयारी बहुत जोरों शोरों से चल रही है, आप जानते हैं, क्योंकि BPSC ने जो परीक्षा लिया था उसमें अच्छे खासे बच्चे तो पास हुए ही हैं, आप जानते हो। और न्यूनतम अर्हतांक को कम करने की बात चल रही है, इसको लेकर जिलाधिकारी के निर्देश पर शिक्षा विभाग द्वारा तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके लिए विभाग की ओर से एक सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है। सभी गतिविधियां ऑनलाइन होंगी। जितने भी लोग जो है उत्तीर्ण होंगे सबसे पहले तो उनका बायोमेट्रिक करेंगे, पहचान करेंगे ताकि कोई फर्जीवाड़ा ना हो। और विभाग द्वारा 4 से 5 दिनों के भीतर ही सभी अभ्यर्थियों का योगदान। अब देखो 10 को इन्होंने संभावित बोल दिया है, तो कल तो 10 अक्टूबर है, देखते हैं कल रिजल्ट आता है या नहीं, क्योंकि इन्होंने कल ही नोटिस जारी की है। तो अब इनकी तैयारी तो चल ही रही है, आप देख सकते हो तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है। इसको लेकर शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव के के पाठक ने डीएम को निर्देश जारी किए हैं। और जो भी आपकी योगदान की प्रक्रिया होगी ना, वो 4 से 5 दिनों में ही हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। शिक्षा विभाग की स्थापना शाखा के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी अवधेश कुमार ने बताया कि जारी निर्देश निर्देश में कहा गया है कि BPSC शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का परिणाम घोषित होने के बाद शिक्षा विभाग की बड़ी संख्या में शिक्षकों का योगदान व अन्य प्रक्रिया पूरी करनी होगी। इसके लिए जिला मुख्यालय से ही होगा, आप जानते हैं, जहां से 2 से 3 हजार शिक्षकों के योगदान की प्रक्रिया यहाँ पे देखिए 4 से 5 दिनों में पूरी की जा सकेगी। कहा गया है कि इसके लिए जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र सबसे बेहतर होगा, लेकिन विकल्प विकल्प के रूप में आप एक और स्थान जो है पहले से तैयार करके रखें। तो देखिए, एक तरफ तो इनका शुद्धि पत्र आता है कि हम 10 को, आप 10 को कंफर्म मत मानिए, 10 को आप संभावित तिथि मानिए। तब इनका इसमें भी जो है डमाडोल की स्थिति है। अब देखो एक बात याद रखना, सबसे पहले जो है यहाँ पे प्राथमिक इन्होंने मेंशन ही नहीं किया, इन्होंने माध्यमिक उच्च माध्यमिक की बात की है। तो प्राथमिक का रिजल्ट अब डिपेंड करेगा आज के फैसले पे, B.Ed वर्सेस बीटीसी। एक चीज याद रखिएगा, अगर आज इसका एसएलपी का फैसला आ जाता है बिना सिंगल डाउट के, एकदम क्लियरली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आ जाता है, तो आपको रिजल्ट 16 अक्टूबर तक देखने को मिल जाएगा। अदरवाइज इन्हें भी पता है, तभी इन्होंने यहाँ पे प्राथमिक की कोई बात नहीं कर रहा है, तो फिर वो आपका 16 अक्टूबर के बाद भी एक्सटेंड हो सकता है, क्योंकि अभी इन्होंने इसी चीज में बताई है। और एक तरफ ये भी चीजें निकल कर आ रही हैं कि जितने भी शिक्षक नियुक्ति परीक्षाएं के रिजल्ट हैं उनकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। उल्टी उल्टी गिनती इसलिए शुरू हुई है क्योंकि गया के जो जिला कार्यक्रम पदाधिकारी हैं, आप जानते हैं, जो ये 7 तारीख जो ये शुद्धि पत्र आया ना, इसीलिए आया है।
क्योंकि गया के जो जिला कार्यक्रम पदाधिकारी हैं वो कार्यालय के एक, उन्होंने एक वायरल संशोधन आदेश में 10 अक्टूबर को रिजल्ट की संभावना जताई गई है। इस संभावित तिथि का जिक्र किया गया है कि जिले कार्यक्रम पदाधिकारी के हस्ताक्षर से जारी संशोधन आदेश में किया गया है। इसके मुताबिक इसके पहले 7 अक्टूबर को गया के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी के कार्यालय से एक पत्र जारी हुआ था। आप जानते ही अभी हमने पढ़ा 939, उसके द्वारा BPSC द्वारा माध्यमिक उच्च माध्यमिक अध्यापक नियुक्ति प्रक्रिया के अंतर्गत कार्यालय में रिक्ति संबंधित कार्य हेतु 8 अक्टूबर को कर्मियों को उपस्थित होकर कार्य निष्पादन में जो भी हेतु दिए गए आदेश में त्रुटिवश 10 अक्टूबर को बिहार का जो परिणाम है वो घोषित तिथि करने का निर्धारण किया जाना अंकित हो गया था गलती से। तो इन्होंने इसीलिए बोला कि देखो आप इसको संभावित तिथि मानिए, निर्धारित नहीं, ठीक है। तो अंकित 10 अक्टूबर को BPSC का परिणाम घोषित होने की निर्धारित तिथि के स्थान पर अब आप इसको संभावित तिथि पढ़िए। तो देखते हैं, तैयारी तो इनकी बहुत अच्छे खासी से चल रही है। एक चीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, देखो चाहे जितने लोग भी अपने आप को बहुत स्मार्ट समझते हैं और वो डॉक्यूमेंट जो है गलत अपलोड कर देते हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सही डॉक्यूमेंट भी नहीं लेकर जाते हैं ना, वो लोग पकड़े जाएंगे। सब कुछ ऑनलाइन होगा। आप में से जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं, भले से आपने एप्लीकेशन फॉर्म में कोई डॉक्यूमेंट्स आपसे गलत हो गया हो, बट जब डीवी का समय आए ना, डीवी का जो प्रोसेस चलता है उस समय आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाइए, क्योंकि आप ओरिजिनल लेकर जाएंगे तभी तो वहां पे आपके पास मौका होगा ना, या वो भी जो है आपका अपलोड कर पाएंगे। अब ऐसा नहीं कि आपने गलत डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर दिया और डीवी के समय भी आपने सही नहीं कराया, तो ऐसे लोगों को ना बहुत ही जो है उनके साथ बहुत कड़ी कार्रवाई होने वाली है। अतुल प्रसाद जी ने ट्वीट करके बताया है, it has been found in the scrutiny of TRE DV that many candidates had submitted wrong certificate. मतलब पहले तो बहुत सारे लोगों ने गलत सर्टिफिकेट अपलोड कर दिया था, चलो समझ में आता है कि उस समय जल्दीबाजी में हो गया होगा, and did not produce correct certificate during DV. But उन लोगों ने क्या किया, गलत डॉक्यूमेंट चलो अपलोड हुआ, बट जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का के दौरान उन्होंने सही डॉक्यूमेंट्स दिखाए ही नहीं। This shows it was rather deliberate, this may or may not be a reason to stall DV, but it's sure its consequences shall be severe. तो ऐसे जो है जिन लोगों ने भी ऐसा किया है, याद रखें कि इसका परिणाम आपको जो है भुगतना ही पड़ेगा, ठीक है। बहुत कड़ी कार्रवाई होगी। जो लोग ये सोचते हैं कि चलो गलत डॉक्यूमेंट भी लगा दिया और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय भी हमने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखाए, जैसे कि आरक्षण से रिलेटेड हो गया, आपका कोई डिग्री है, आपका ctet है, कुछ भी गलती हो गई है तो आप उसको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय दिखाएं, और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपको इसके परिणाम भुगतने होंगे। और सही बात है, आपको इतनी बार मौका दिया जा रहा है, फिर भी आप लोग इतना जो है गलत डॉक्यूमेंट्स मान लो गलत अपलोड हो गया तो सही तो दिखाओ। तो ये BPSC चेयरमैन जी ने बोला है, तो जितने लोग भी प्राथमिक वाले भी हैं, एक चीज़ याद रखो, जो भी गलत हो गया आपको वो साथ में लेकर जाना है। अब Result के बारे में तो आप जान ही चुके हैं। अब इन्होंने 10 अक्टूबर को क्या बोल दिया है कि आप उसको टेंटेटिव मानिए, संभावित मानिए, ठीक है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। और Result तिथि में परिवर्तन होने के चांसेस अभी हैं, क्योंकि दस अक्टूबर और सोलह अक्टूबर की डेट सामने आई थी। अब ये दोनों डेट में मुझे तो नहीं लग रहा है कि रिजल्ट आ जाएगा। आपको क्या लगता है? क्योंकि इन्होंने खुद ही नोटिस के माध्यम से बताया है और इन्होंने प्राथमिक तो कहीं मेंशन ही नहीं किया है। साथ में B.Ed वर्सेस बीटीसी का एसएलपी का फैसला भी आज आने वाला है। तो बहुत सारी चीजें आज होने वाली हैं, चैनल पे बने रहें क्योंकि सबसे ज्यादा जरूरी है B.Ed वर्सेस बीटीसी, क्योंकि प्राथमिक माध्यमिक के रिजल्ट पे कोई टेंशन की बात नहीं है। सबसे बड़ी टेंशन है वन टू फाइव पे ये मामला फंसा हुआ है, इसका क्लियर होना बहुत जरूरी है। और आप जानते हैं कि बारह बजे आपकी एसएसटी की क्लास है और आज हिस्ट्री है और आज हम ज्योग्राफी भी पढ़ने वाले हैं। तो Telegram पे मैं आपको टाइम बता दूंगी। तो मैंने सोचा है हिस्ट्री ज्योग्राफी डेली स्टार्ट करते हैं ctet का। आप लोग चैनल पे बने रहें, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.